Hello my YouTube family, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपना चैलेंज कर रहे होंगे, है ना, जो कुछ मैंने कल की वीडियो में दिखाया। तो टाइम हो रहा है ग्यारह बजने वाला है। <laughs> आज इतना सारा काम था कि फुर्सत ही नहीं मिला है। इंटरमीडिएट फास्टिंग मेरा दस बजे ही खत्म हो गया है, बट मैंने कुछ खाया ही नहीं क्योंकि अभी मुझे exercise करना है। तो मैं जा रही हूँ exercise करने और उसके बाद मैं खाऊंगी। तो अभी तक मैंने डेढ़ लीटर पानी पी लिया है। निधि निधि सिस्टर, आपका पूछना था कि पानी जो पीना है exercise के पहले पीना है कि बाद में? exercise के पहले मतलब आपका क्या टाइम है exercise करने का? मैं अपना टाइम बताऊं तो मैं साढ़े आठ के बाद ही फ्री होती हूँ exercise करने के लिए, नौ साढ़े नौ बजे, ठीक है। कभी कभी साढ़े आठ बजे भी टाइम मिल जाता है। तो मैं पानी पीती रहती हूँ अपना। आप अगर पहले ही exercise करना चाहते हैं तो जैसे आपने कुछ पानी पिया है तो पानी पीने के 25-30 मिनट बाद आप exercise कर सकती हैं, ठीक है। और खाली पेट exercise करेंगे तो ज़्यादा बेस्ट होगा। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप शाम को भी कर सकते हैं, बट आपका पेट खाली होना चाहिए। खाना के, खाना खाने के तीन चार घंटे बाद ही करिएगा, पेट तब तक अच्छे से खाली हो जाए, खाना आपका अच्छे से पच जाए तो करिएगा, ठीक है। तो मैं जा रही हूँ exercise करने। बहुत सारे लोगों के पास मशीन नहीं है तो उनके लिए मैं exercise बताऊंगी, सिर्फ मैं दिखाऊंगी, दस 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 का स्टेप मैं दिखाऊंगी और आपको ट्वेंटी ट्वेंटी का करना होगा, बीस बीस का वो करना होगा, ठीक है। एक exercise बीस का, बीस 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 साठ, साठ बार आपको करना होगा। मैं दस दस का करके दिखाऊंगी, नहीं तो वीडियो बहुत ज्यादा लंबी हो जाएगी। तो जिनके पास मशीन नहीं है उनके लिए मैं exercise पहले बताऊंगी, फिर मैं tummy trimmer से अपना exercise करूंगी। जिनके पास tummy trimmer है वो इस exercise को देखेंगे और करेंगे। बहुत सारा exercise नहीं शामिल करना, मैं मेन मेन exercise शामिल करूंगी जो कि आप उसको इजीली कर पाएं और अच्छा वाला exercise जो इफेक्ट डाले हमारे टमी पर, हमारे वेट पर, ठीक है। मेरा टमी बहुत ज़्यादा कम हो गया है, <laughs> मैं बहुत हैप्पी हूँ। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, इतना सारा कम हो रहा है। ओ my God. ये है, ये थोड़ा सा जो बेबी जब होते हैं तो वो वाला हिस्सा हिस्सा है ना, ये यही है मेरा। बाकी इधर से आप लोग देख सकते हैं। ओ my God,
side में काफ़ी ज़्यादा फ़र्क दिख रहा है मुझे, बहुत मुझे मतलब ऐसे पता चल रहा है। और ये सूट तो मेरा पहले से ही ढीला हुआ है, बट इधर पेट भी कम हुआ है काफ़ी।
तो मैं बहुत ज़्यादा हैप्पी हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा फर्क पड़ रहा है और मेरा फेस भी काफ़ी छोटा लग रहा है। मैं शीशे में ऐसे देख रही हूँ ना तो मुझे छोटा छोटा सा लग रहा है। तो चलिए फटाक से exercise शुरू करते हैं और शायद इस वीडियो में पूरा रूटीन ना दिखा पाऊँ क्योंकि दो दो exercise रिकॉर्ड करना है, देखते हैं कितना सूट कर पाती हूँ। ओके, बाकी पर डे मेरा सब आएगा ही, आपके क्वेश्चन मेरे आंसर, और जो आपको नहीं समझ में आएगा वो चीज़ें मैं समझाऊंगी, बताऊंगी, और साथ में करने में ज़्यादा मज़ा आएगा ना। आप लोग देख रहे होंगे कि दी भी कर रही हैं और हम भी कर रहे हैं, तो ये एक कंपटीशन होगा और कंपटीशन करना बड़ा मज़ा आता है <laughs> है ना। तो चलिए फटाक से exercise स्टार्ट करते हैं।
तो जी exercise करने से पहले हम वार्म अप करेंगे पाँच मिनट, ठीक है। पूरी बॉडी का वार्म अप करेंगे, नहीं तो ऐसे सडन से exercise स्टार्ट कर दो ना तो फिर कहीं भी नस वगैरह चढ़ जाती है और पेन हो सकता है आपकी बॉडी में, ठीक है। तो पहले इस तरह से आपको वार्म अप करना है, फिर आपको exercise स्टार्ट करना है, ठीक है। तो ये exercise मैं उनको बताऊंगी जिनके पास tummy trimmer machine नहीं है, ठीक है। वो एक ये वाला exercise करके भी अपना वज़न कम कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको इस तरह से यहाँ पर चेस्ट के पास रखना है हाथ, घुटने को उसमें छुआना है। जिनका बहुत ज़्यादा पेट होगा, थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा, नहीं छुआएगा, कोई बात नहीं, जितना होगा उतना ही करिएगा, ठीक है। और जो लोग ऐसे जंपिंग करके कर पाएंगे ना, ऐसे जंप कर लीजिएगा, वो ज़्यादा बेस्ट होगा, ठीक है। बीस बीस का आपको तीन सेट करना है साठ बार, ठीक है। या तो ऐसे नॉर्मल हाथ उठा करके या तो फिर जंप करके करिएगा। और ये वाला साइड फैट इससे कम होता है, इसको भी बीस बीस का तीन सेट करना है साठ बार दोनों साइड से, ठीक है। और ये वाला भी बीस बीस का तीस बार करिएगा, ठीक है। मैं थोड़ा थोड़ा सा दिखाऊंगी कि वीडियो बड़ी ना हो जाए इसलिए। और इसको भी आपको बीस बीस का तीन सेट करना है, ठीक है। सारे exercise का बीस बीस का तीन सेट करना है। और जो आप अगर पच्चीस बार कर पाते हैं या फिर तीस बार कर पाते हैं तो और भी अच्छा है, करिएगा, ठीक है। घुटना आपको हाथ में छुआना है ये वाला exercise में, ठीक है। इससे आपका कमर, जांघ, बैक और पेट के साइड का फैट कम होगा। और ये जो अभी हाथ उठा के कर रही, ये हाथ के लिए है और हाथ के अंडर आर्म जो है ना, नीचे साइड का आर्म फैट, उसके लिए ये exercise ब्रेस्ट के लिए है। बाकी आप लोग डिमांड करिएगा कि किस किस चीज़ पर आपको exercise चाहिए तो मैं वीडियो ला दूंगी। ऑलरेडी अगर आप चेक करेंगे मेरे चैनल पे तो बहुत सारे बॉडी पार्ट्स पर exercise मैंने डाल रखा है, तो आप चेक कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी ये जो अभी कर रही थी इसका आपको पचास पचास का तीन सेट करना है, ठीक है। इसका बीस बीस का तीन सेट करना है। जंपिंग जैक करना है आपको, जंपिंग जैक का पचास पचास का तीन सेट करिएगा, बहुत अच्छा exercise है जंपिंग जैक, पूरी फुल बॉडी का आपका वेट लॉस होगा। ये exercise आपको ऐसे करना है, बीस बीस का तीन सेट साठ बार करना है, तो उससे जांघ का और बैक का आपका चर्बी ख़त्म होगा। इससे पेट की चर्बी ख़त्म होगी। एक तरफ से बीस बार, एक तरफ से बीस बार, साठ बार करना है आपको, ठीक है।
और आप एक जगह ऐसे खड़े होकर रनिंग भी कर सकते हैं तो एक एक मिनट का रनिंग तीन बार करिएगा आप, ठीक है। और ये जंपिंग जैक ज़रूर करिएगा, फुल बॉडी इससे आपका चर्बी ख़त्म होगा। पचास पचास का तीन सेट, नहीं पचास का तो आप चालीस चालीस का भी कर सकते हैं, ओके।
रेस्ट आपको ज़्यादा नहीं लेना है, पसीना पसीना हो गया। आप एक exercise करने के बाद 10 से 15 सेकेंड का सिर्फ रेस्ट लीजिएगा, ठीक है। अभी जितना बताया मैंने आप एक, इसको करिएगा, बाकी धीरे धीरे आप लोग बोलोगे तो और भी exercise मैं शामिल करूंगी। बट जितना भी बताया है अगर आप इसको कंटिन्यू करते हैं आधा घंटा 40 मिनट, इससे भी आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। ये सब मैंने खुद किया हुआ है। 106 किलो की हुआ करती थी मैं, आज 61 किलो ऐसे ही नहीं हुई हूँ। बहुत एक्सपीरियंस हो गया, बहुत अनुभव हो गया है कैसे वेट कम करना है, क्या खाना है। मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ, कोई डाइटिशियन नहीं हूँ, ठीक है। बट जो कुछ मैंने अपने ऊपर किया है, जो कुछ खाया है, जो कुछ पिया है, जैसे किया है, वो सब कुछ मैं आप लोग के साथ बस शेयर करती हूँ, ठीक है, जो कि बेस्ट है। अभी तक मैंने सौ डेढ़ सौ लोगों का वजन कम करा दिया है, आपको पता है। अभी देखिए 45-46 लोग तो अभी इस चैलेंज में हो गए। बहुत टाइम से मैं वेट लॉस करा रही हूँ, बहुत टाइम हो गया, बहुत सारे लोगों का वजन कम करा दिया है यही सब चीज़ें करके, ठीक है। और ये सब चीज़ें आप लोग के लिए आराम भी है, इसलिए आप कर पाओगे, घर में आराम से टाइम निकल जाता है इतना exercise करने के लिए, ठीक है। तो चलिए अब मैं कर लेती हूँ tummy trimmer से exercise. और हाँ, आप पंखा चला सकते हो, देखो मैंने फैन ऑन किया है, ठीक है। फैन में करना है, गर्मी बहुत है, नहीं तो आपको सांस लेने में दिक्कत होगी, क्योंकि घर में हमें हवा नहीं मिल रहा है ना, तो पंखा चलाकर कर सकते हैं, ठीक है। वैसे ही दो चार exercise के बाद पसीना पसीना हो जाता है, देखिए।
तो चलिए अब tummy trimmer से करेंगे exercise, उसके लिए वार्म अप ये सब चीज़ें करेंगे, जो जो मैं कर रही हूँ यही वार्म अप करना है। और बहुत सारे लोगों का कहना है कि वो हमने मशीन तो मंगा लिया है दी, बट डर लग रहा है कहीं टूटे ना, तो टूटेगा नहीं। आप लोग मुझे देख सकते हैं मैं कैसे कैसे exercise कर रही हूँ आपके सामने, है ना। बिल्कुल निश्चिंत होकर करिए, मशीन बहुत मजबूत है। और कई लोगों का कहना है कि मैं कर ही नहीं पा रही हूँ इससे exercise, क्यों नहीं कर पा रही हैं आप? प्रैक्टिस करिए। मुझे भी स्टार्टिंग में एक दो दिन थोड़ा सा अजीब लग रहा था, कैसे करूँ कैसे करूँ, थोड़ा सा डर भी लगता था कि मशीन कहीं टूटे ना, बट ऐसा कुछ भी नहीं है, ना टूटेगा ना कुछ होगा। आप प्रैक्टिस करिए, होगा आपसे exercise, ठीक है। Exercise की स्पीड क्या होगी, ये नॉर्मल स्पीड मैंने रखा है जैसे मैं करती हूँ, ठीक है। इस तरह से आपको करना है। ये हाथों के लिए है और चेस्ट के लिए है।
मेन हाथों पर फ़र्क पड़ेगा। तो एक बार ऐसे हाथ से आपको दस बार करना है, फिर आपको उल्टा पकड़ के ऐसे दस बार करना है। इसका भी आपको तीन सेट करना है, ठीक है। इसमें भी जितने भी exercise मैं बताऊंगी सबका बीस बीस का तीन तीन सेट करना है। अगर आप पच्चीस का कर पाते हैं या फिर तीस का कर पाते हैं तो फिर बेस्ट है और अच्छा है। बट अगर बीस बीस का ही सारा करेंगे ना तो इसने इतने में ही आप इतना थक के चूर हो जाएंगे ना कि और कुछ एक्स्ट्रा कर ही नहीं मिलेगा। फिर आपको ये वाला exercise करना है। इस तरह से आपको आपके अपर बॉडी को सोने देना है, पैर बिल्कुल सीधा ही रहेगा, ठीक है। बीस बीस का आप तीन सेट करिएगा, अगर तीस का कर पाती हैं तो भी तीन सेट कर लीजिएगा, ठीक है, और भी बेस्ट होगा। ओके, आराम आराम से ऐसे करना है और यही स्पीड होनी चाहिए आपकी, ठीक है। मैं exercise बीच बीच में काट दी हूँ, ठीक है। बस आपको वही मैं बता रही हूँ कि क्या क्या exercise आपको करनी है, क्योंकि अगर मैं तीन तीन सेट दिखाऊंगी तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी ना। फिर आपको थोड़ा सा पैर ऐसे ऊपर उठाना है और ऐसे अपनी अपर बॉडी को ला करके यहाँ पे सीधे में छोड़ना है। बीस बीस का तीन सेट, ठीक है। तीन सेट मतलब तीन बार, बीस बार एक बार, बीस बार एक बार, बीस बार एक बार, ठीक है। और रेस्ट आपको एक exercise करने के बाद रेस्ट आप पंद्रह सेकंड दस सेकंड का लीजिएगा, ठीक है, ज़्यादा नहीं। दूसरा exercise थोड़ा सा पैर ऊपर करेंगे, उससे थोड़ा सा पैर ऊपर करेंगे, ठीक है। इसका भी बीस का तीन सेट, ठीक है। इसके बाद जो exercise वो थोड़ा सा पैर एकदम बिल्कुल सीधे में स्ट्रेट में करना है और उसका भी आपको तीन सेट करना है बीस बीस का, ठीक है। तो अभी तक इकतालीस लोगों को मैंने नाम बताया और भी बहुत सारे लोग जुड़ गए हैं, सिक्सटी सेवन लोग जुड़ गए हैं। तो उन लोग का मैं नाम ले लेती हूँ क्योंकि उनका कहना है कि मेरा भी नाम लिख लीजिए, मेरा भी नाम लीजिएगा, नहीं तो वो लोग गुस्सा हो जाएंगी ना <laughs> कहेंगी सबका नाम लिया दीदी ने, मेरा नहीं लिया। तो मैं फटाफट से ले लेती हूँ, ठीक है। इकतालीस नंबर पर हैं श्वेता तिवारी, बयालीस पर हैं मिलाप जी, फोर्टी थ्री पर हैं अंजुमन, उसके बाद से रजनी जी, फिर एक आईडी है शॉर्ट्स उनका है वो हैं, और एक मंजू गुप्ता, नैसा जी, सुप्रिया जी, संतोष शर्मा, चारू त्यागी, दिव्या मिश्रा, पूजा धानर, कामना जी, दिव्यांका चौधरी, ममता देवी, शेरू, हनी रॉयल, अस्मिता जी, अफसा जी, परवीन जी, सरिता चौहान, नीलम कुमारी, कविता शर्मा, रिशिता यादव, गोल्डी पूजा, नीतू सिंह, रचना दुबे। तो लोग कुल मिलाकर के लोग सिक्सटी सेवन लोग हो गए हैं। कंपटीशन बहुत भयंकर वाला होने वाला है। सबसे बेस्ट बेस्ट आपको देना है, ठीक है। और फिर देखते हैं कौन फर्स्ट नंबर पर आता है, कौन बेस्ट करता है, ठीक है। उनके ऊपर वीडियो आएगी। आप लोग पूरा हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश करिएगा, ठीक है। बिल्कुल भी चीटिंग नहीं करिएगा। जो डाइट बताया है मैंने उसको फॉलो करिएगा। Exercise आपको डेली करना है, बिल्कुल भी आपको बहानेबाजी नहीं, ठीक है। पंद्रह दिन का चैलेंज है, पंद्रह दिन आप कर लीजिए, फिर पंद्रह दिन के बाद क्या करना है वो मैं बताऊंगी आपको, ठीक है।
तो ये सारे exercise देखिए जैसे जैसे कर रही हूँ वही करना है आपको। अभी ये वाला जो exercise कर रही हूँ ये पैरों के लिए है, पैर ऐसे सीधा करना है आपको और आपके लोअर बेली फैट पर असर डालेगा। जब आप ऐसे पैर सीधा करेंगे ना तो आपको पता चलेगा आपका जो लोअर बेली फैट है उस पर खिंचाव पड़ता है, तो वो चीज़ आपका कम होगा, ठीक है। और ये मशीन बेस्ट है, बहुत अच्छी है, इसी से मैंने exercise किया है और आठ दिन में तीन के जी वेट लॉस हुआ है। और देखेंगे फिर अभी इस हफ्ते का चेक करूँगी कितना कम हुआ है। काश की थ्री के जी और कम हो जाए तो फिर तो मज़ा आ जाए। <laughs> ये भी पैरों के लिए है, देखिए जांघों के लिए है ये exercise. ये जो अभी कर रही ना इसमें बहुत ताकत लगता है, खींचने में बहुत ताकत लगता है, तो आप इसको टेन टेन का तीन सेट करिएगा, ठीक है। फिर आप ये वाला exercise करिएगा, इसमें भी बहुत एनर्जी लगती है, बहुत। इसका भी दस दस का करिएगा क्योंकि ज़्यादा होता नहीं है। तो exercise हो गया कंप्लीट।
तो जितना बताया tummy trimmer से, इससे आप ये exercise करिएगा, बहुत तेज़ी से वेट लॉस होने वाला है अभी आप लोग का, ठीक है। बस पैंतीस मिनट चालीस मिनट, ठीक है, आधा घंटा पैंतीस मिनट चालीस मिनट पैंतालीस मिनट अगर कर ले गए तो कर लेते हैं तो बहुत बेस्ट है। वैसे जितने मैंने स्टेप्स बताए हैं सबके तीन तीन सेट करने हैं बीस बीस का, ठीक है। उतना करने में आराम से चालीस पैंतालीस मिनट हो जाता है। ज़्यादा ब्रेक नहीं लेना है आपको, दस से पंद्रह सेकेंड का ब्रेक लेना है, ज़्यादा रेस्ट नहीं करना है, ठीक है। ट्वेंटी सेकेंड अगर बहुत थके लग रहे हैं तो ट्वेंटी सेकेंड। बहुत देर देर तक आराम कर करके exercise का कोई फायदा नहीं होता है, ओके।
तो जी अब खाने का टाइम हो गया है और ये है मेरा हेल्दी डाइट, जो कि इस तरह का खाना मैं 24 घंटे में एक बार ही लेती हूँ।
तो खाना खाने का टाइम हो गया, बारह बज रहा है और आज अठारह घंटे का इंटरमिटेंट फास्टिंग हो गया मेरा। <laughs> आज टाइम ही नहीं मिला है, दस बजे सोलह घंटा हो जाता है, आज बारह बज गया। क्या करें, कभी कभी एक्स्ट्रा काम हो जाता है ना, तो फिर यही होता है कि वो काम कर ले फिर अपना खाने पीने का करें। खाना दाल लिया है, सब्जी लिया है, आलू परवल की सब्जी ली है, टमाटर प्याज डाला है, लहसुन डाला, हरी मिर्च डाला है, थोड़ा सा मसाला डाला है, बहुत कम तेल में बनाया है। दही लिया है, ओट्स लिया है एक कटोरी।
कई लोग का पूछना है कि ओट्स कैसे बनाते हैं, तो आज की वीडियो में तो नहीं हो पाया क्योंकि मैं कमेंट बाद में देखी हूँ, नेक्स्ट वीडियो में मैं बता दूंगी। वैसे थोड़ा सा मैं बता दे रही हूँ, आप जितना भी आपको खाना है तीन चार चम्मच लीजिएगा, एक बार धुल लीजिएगा, उसके बाद एक इंच उसमें पानी लीजिएगा और जैसे मैगी चलाते हुए बनाते हैं ना उसी तरह से इसको भी चलाते हुए तीन चार मिनट के लिए गैस पर पका लेना है, बस बहुत जल्दी हो जाता है।
मैं जो है अपना रूटीन हफ्ते हफ्ते भर में चेंज करती रहूंगी, डाइट को चेंज करती रहूंगी, कंटिन्यू एक ही चीज़ नहीं करने वाली हूँ। तो आप लोगों को भी इसी तरह से करना है, ठीक है। मैं जब चौदह घंटे का कर रही थी तो मैं फ्रूट का नाश्ता मॉर्निंग में कर रही थी, ठीक है। अभी सोलह घंटे का जब मैं कर रही हूँ इंटरमीडिएट फास्टिंग तो मैं उसमें मैं थ्री मील ले रही थी, जैसे सुबह में फ्रूट वगैरह या फिर दूध मूसली ये सब नाश्ते में ले रही थी, फिर लंच, फिर डिनर। इसमें मैं सिर्फ़ टू मील लूँगी, शाम का डिनर और लंच, बाकी मैं पानी पे चलूँगी। अगर आप भी इस तरह से कर पाते हैं तो करिएगा, नहीं तो कोई बात नहीं। ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर आप इजीली कर सकते हैं, जो कुछ डाइट बताया है उसके हिसाब से, ठीक है। तो चलिए फटाफट से खाना खा लेते हैं और फिर मैं मिलती हूँ आप सबसे सीधा शाम को डिनर के टाइम में कि डिनर क्या कुछ करेंगे, ठीक है। आज सिर्फ चुकंदर था, खीरा खत्म हो गया।
तो देखिए ये है मेरी ग्रीन टी का टाइम। ग्रीन टी थोड़ा और पहले पी पीने वाली थी बट बेटी उस टाइम पे आ गई है तो थोड़ा सा लेट हो गया, करीब डेढ़ घंटे हो गए हैं। कोई बात नहीं, इसी तरह से मेरा लेट लपेट हो जाता है। तो जी ये है डिनर टाइम साढ़े पाँच बजे, शाम के साढ़े पाँच बजे, ठीक है। तो ये मेरा हो गया डिनर। अब मैं फिर रात में लूँगी एक कप ग्रीन टी, ओके। तो चलिए वीडियो एंड करते हैं। पसंद आया होगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नहीं होंगे तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Bye bye, love you guys, take.